Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. Friends, proximity sensor series में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं how to check three wire DC sensor output. इस वीडियो में जानेंगे फ्रेंड, जो मैंने आपको सेंसर्स के आउटपुट के बारे में बताया था उनको हम कैसे चेक करेंगे। मैं पहले बता देता हूं, जो इससे पहली वीडियो में मैंने आपको क्या समझाया था friends, difference between PNP and NPN proximity sensors, इनके डिफरेंस के बारे में बताया था, जिसमें मैंने आपको सर्किट डायग्राम के बेसिस पे उनको डिफरेंस कराया था कि कौन सा पीएनपी है कौन सा NPN है। साथ में मैंने इनकी कलर कोडिंग भी समझाई थी DC 3 Wire sensors की। एक ब्राउन कलर का वायर होता है, एक ब्लैक कलर का होता है, एक ब्लू कलर का होता है, जिसमें ब्राउन पॉजिटिव के लिए होता है, ब्लू नेगेटिव सप्लाई जिसको हम प्रोवाइड करते हैं, मतलब ब्राउन और ब्लू इनपुट हो गए, और ब्लैक आपका आउटपुट देता है, चाहे वो पीएनपी हो या फिर NPN हो, कोडिंग यही रहेगी। और मैंने आपको समझाया था पीएनपी का आउटपुट पॉजिटिव रहता है, इस पॉइंट पे ध्यान लगाना। NPN का सेंसर का आउटपुट नेगेटिव होता है। ये मैंने आपको कल पिछली वीडियो में आपको समझाया था, लेकिन मैं आज आपको प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, और चाहे तो वो प्रैक्टिकल आप अपने घर पे या कंपनी में भी कर सकते हैं। मतलब हम कैसे पता करें ये अगर PNP sensor है तो इसका आउटपुट पॉजिटिव आना चाहिए, इसको टेस्ट करना है। ठीक है फ्रेंड, ये है कौन सा sensor, 3 wire DC sensor. हमारे पास ये कोई PNP sensor है जिसमें एक ब्राउन कलर का वायर है, एक ब्लैक कलर का है, एक ब्लू कलर का वायर आ रहा है। ठीक है फ्रेंड, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस सेंसर को सप्लाई प्रोवाइड कराएंगे। सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए 24 वोल्ट से सप्लाई देनी होगी। उसके लिए हम यूज करेंगे SMPS का। SMPS लेना फ्रेंड, कोई भी SMPS आपके पास होगा जिसमें लाइन और न्यूट्रल पे आप 220 वोल्ट सप्लाई दोगे, और यहाँ आपको 24 वोल्ट सप्लाई मिलेगी प्लस माइनस पे। तो जैसे कि आप जानते हैं, ये ब्राउन कलर का वायर था, ये ब्लैक था एक, और ये ब्लू था, BLUE। तो प्रीवियस वीडियो में ही आपको समझा दिया था, इसको डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दिया है फ्रेंड, जरूर चेक कर लेना। ब्राउन पॉजिटिव, ब्लू नेगेटिव जो आपके इनपुट है। तो आप SMPS से क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ से सप्लाई पॉजिटिव ब्राउन पे कनेक्ट कर देंगे, और साथ ही नेगेटिव आप किस पे कनेक्ट कर देंगे, ब्लू वाले पे। इतना क्लियर हमारा हो चुका है। जो ब्लैक होता है फ्रेंड वो क्या होता है, आपका आउटपुट। अब मैंने आपको बताया था फ्रेंड, आउटपुट आपका पॉजिटिव है, कौन सा वाला, PNP, आउटपुट पॉजिटिव है। तो पॉजिटिव किसके साथ देगा फ्रेंड, ये ब्राउन तो पहले से ही पॉजिटिव है। अब ये आपका 24 वोल्ट की तरह करेगा, किसके रेफरेंस में, जीरो के रेफरेंस में, तो आउटपुट आपको ब्लू के रेस्पेक्ट में मिलेगा। इसका मतलब अब आप Multimeter लेके आइए, मान लीजिए यहाँ पे अपना Multimeter है, ये अपना Multimeter है कोई, मैं ड्रॉ कर रहा हूँ, M U L T I multimeter, जिसमें ये पॉजिटिव नेगेटिव पे अपन ने प्रोब कनेक्ट कर लिए हैं। हमें क्या पता है ये PNP sensor है। अब इसका आउटपुट हम चेक कर रहे हैं, तो जो ब्लैक वाला होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव, ब्लू वाला क्या हो जाएगा, नेगेटिव। तो जैसी फ्रेंड आप Multimeter की रेड वाली प्रोब को इस ब्लैक वाले वायर से कनेक्ट करेंगे और ब्लू वाली को हम ब्लैक वाले से कनेक्ट करेंगे Multimeter के, और जैसे ही इसके सामने कोई टारगेट आएगा, मतलब सेंसर सेंस करेगा इसकी रेंज के अंदर, तो उस, उस कंडीशन में आपको Multimeter पे पॉजिटिव 24 वोल्ट मिलेगा। इससे आपका ये क्लियर हो गया जो हमारा PNP sensor है वो आउटपुट 24 प्रोवाइड करा रहा है। एक बार फिर से देखिए फ्रेंड, आपका कोई भी PNP sensor है, हम जानते हैं यूनिवर्सल है ये, ब्राउन कलर और ब्लू कलर पे हमें इनपुट सप्लाई देनी है 24 वोल्ट, क्योंकि DC 3 Wire Sensor है। तो SMPS लेना आप और यहाँ से आप उसको 24 वोल्ट सप्लाई दे दीजिए। ब्लैक वाला किस लिए होता है, आउटपुट के लिए। अब PNP sensor है मतलब आउटपुट क्या होगा PNP का, आउटपुट होता है आपका PNP का पॉजिटिव। अब PNP मतलब पॉजिटिव, ब्लैक वाला वायर पॉजिटिव आउटपुट देगा प्लस 24 वोल्ट। किसके रेस्पेक्ट में देगा, जीरो के रेस्पेक्ट में तो दे पाएगा पॉजिटिव 24। इसका मतलब जो आप Multimeter लेंगे अपना किस पे कनेक्ट करेंगे, एक प्लस पे कनेक्ट करेंगे और दूसरा आप जीरो वोल्ट मतलब कि ब्लू पे कनेक्ट करेंगे, और जैसे ही आप सेंसर के सामने कोई टारगेट लेके आएंगे ये आपको आउटपुट दे देगा। ऐसी फ्रेंड आप कंसीडर कर लीजिए आपके पास एक और सेंसर है, ये मैंने सेंसर बनाया, कौन सा वाला है इस बार आपके पास, NPN sensor है। अब NPN sensor का आपको क्या पता करना है, आउटपुट माइनस कैसे आएगा, तो वही तीन वायर होते हैं, ब्राउन, ब्लैक और ब्लू। और मैंने आपको बताया चाहे कोई NPN sensor हो या PNP sensor हो, आउटपुट जो सॉरी जो इनपुट होता है वो ब्राउन और ब्लू पे देना है। तो हम क्या करेंगे, SMPS लेंगे। ये मान लीजिए आपका कोई SMPS है, यहाँ पे आपने सप्लाई दी, प्लस माइनस हमें मिल जाएगा 24 वोल्ट। तो क्या करना है हमें, सीधे 24 वोल्ट हमें सप्लाई प्रोवाइड करनी है। पॉजिटिव किस पे देंगे आप, यूनिवर्सल चीज़ है ब्राउन वाले पे, और नेगेटिव किस पे देंगे आप, यूनिवर्सल चीज़ है ब्लू वाले पे, जो पहले मैं बता चुका हूँ। और ये आपका ब्लैक आउटपुट के लिए होता है। अब NPN में आउटपुट क्या होता है फ्रेंड, NPN sensor में आउटपुट होता है आपका नेगेटिव।
माइनस में आ रहा है, किसके रेस्पेक्ट में माइनस में आएगा फ्रेंड? ये आएगा आपके पॉजिटिव के रेस्पेक्ट में। ये प्लस है, ये माइनस है, और ये आपका आ रहा है माइनस, तो इसके रेस्पेक्ट में तो लोगे नहीं माइनस, किसके रेस्पेक्ट में लेंगे हम इस बार? पॉजिटिव के रेस्पेक्ट के माइनस। तो क्या करेंगे आप, Multimeter लेंगे, मान लीजिए आपका ये Multimeter है, ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। तो अब क्या होगा फ्रेंड, जो आपकी रेड वाली प्रोब होगी Multimeter की वो पॉजिटिव पे जाएगी, मतलब ब्राउन वाले वायर पे, और ब्लैक वाली किस पे जाएगी? ब्लैक वाले वायर पे। और उस कंडीशन में जैसे आप आउटपुट चेक करेंगे, जैसे इसके सामने कोई टारगेट आएगा तो आपको माइनस ट्वेंटी फोर वोल्ट मिलेगा। इस तरह से आप प्रैक्टिकल करके देख सकते हैं फ्रेंड। अगर आपके पास कोई सेंसर है या फिर आप कॉलेज में प्रैक्टिकल करना चाहते हैं या इंडस्ट्रीज में आप हैं तो चेक कर सकते हैं किस तरह से आउटपुट मिलता है, पॉजिटिव या नेगेटिव। Multimeter को मतलब आपको क्या करना है ये समझ रहे हैं ना, इसमें डीसी सप्लाई पे जाइए फ्रेंड, 200 वोल्ट पे, ये आपका पॉजिटिव के लिए, ये नेगेटिव के लिए। अगर PNP Sensor है तो पॉजिटिव होगा आउटपुट, ये किसकी तरह एक्ट करेगा? पॉजिटिव की तरह, तो इस पे लगा दीजिए एक वायर Multimeter का। दूसरा ब्लू वाले पे लगाएंगे, क्यों लगाएंगे? क्योंकि आउटपुट जब ब्लैक पॉजिटिव है तो डिफरेंस क्या होगा, नेगेटिव या जीरो, और आपको Multimeter में मिल जाएगा 24 वोल्ट। वहीं अगर NPN की सेंसर की बात करेंगे तो आउटपुट क्या होता है NPN का, नेगेटिव, मतलब आउटपुट हमारा नेगेटिव बन चुका है। किसके रिस्पेक्ट में बनेगा वो, पॉजिटिव के। तो रेड वाला प्रोब लगाइए पॉजिटिव पे और इसको लगाइए ब्लैक वाले पे, और आउटपुट मिल जाए आपको नेगेटिव में। इस तरह से आप प्रैक्टिकल आउटपुट चेक कर सकते हैं कोई भी PNP या फिर NPN Proximity Sensor का। अगर आपको फ्रेंड वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you.